हेलो एब्रिवन वेल्कम बेक टू माई चैनल आज की इस वीडियो में मैं आप लोग उसे शियर करूंगी आप बिना डाइटिंग किये सिर्फ पानी पीकर और सही तरिके से पानी पीकर आप कैसे अपने बजन को घटा सकती है तो चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते है आप देख रहे हैं Health and Everything और मैं हो मौसमी भी तक आपने Health and Everything को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजिए करब lifestyle और खान पान के कारण लोग तेजी से मोटा पेकर सिकार हो रहे हैं जिससे कि अब lockdown है तो lockdown में लोग घर में बैठके और भी मोटा पेकर सिकार जल्दी हो रहे हैं तो बजन घटाने के लिए लोग exercise और dieting तो करते हैं लेकिन उससे कोई भी फाइदा नहीं होता आपको जानकर हैरानी होगे कि सही तरीके से पानी पीकर भी आप अपने बजन घटा सकते हैं जिससे कि पानी में कैलोरी की मातर नहीं होती है ये सिर्फ बोडी को active रहने के लिए अधिक बजन बाले अमेरिकाओं के बच्चों पर किये गए research से पता चला है कि ठंडा पानी पीने से 25% कैलोरी बर्न होती है और हर 10 मिनिट में अगर आप एक कप पानी पीते हैं तो ये हमारी बोडी को active रखता है और भूग भी नहीं लगते हैं दर असल पानी पीने के बाद बोडी के सभी सिस्टम तेजी से काम करते हैं इस दोरान फेट बर्न करने के लिए शरीर को अधिक मेहनत करनी परती है तो इससे बजन कंट्रोल रहता है और अतिरिक तरशर भी जबानी होती है आम तोर पे भोजन करने से पहले पानी पीना आवशक है अगर आप भोजन करने के बाद पानी पीते है तो आपकी बजन बढ़ने की चांस जादा होती है अगर भोजन करन किसांस कम हो जाती है क्योंकि आपको जब भूग लगती है तब आप पानी पी लेते हैं तो आपकी भूग भी कम हो जाती है और आप खाना भी कम खाते हैं और इससे आपकी मोटा पे की शिकर होने से भी आप बच जाते हैं अगर आप breakfast से पहले पानी पीते हैं तो ये पेट भरा होने के कारण भोजन के दोरान केलोरी के मात्रा 13% घर जाती है पानी में केलोरी नहीं होती है और ये तेजी से फेट बर्न करती है बजन घटाने के लिए ये हैबी नास्ता करने की बजाए अगर आप पेट भरके पानी पीए तो इससे न सिर्फ बजन कंट्रोल होता है बलकि आपके चेहरे पर भी एक चमक आती है पानी पीकर बजन घटाना बेहत आसान है अगर आप एक्सरसाइस और डाइटिंग से उप चुके हैं तो इस फर्मूला को जरूर एपलाई करिए और इस टिप्स को बच्चे बोरे सभी फोलो कर सकते हैं अगर आसके वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करना मेरे चनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करना है फिर मिलती वी ऐसी इंट्रेस्टिंग और इंपरमेटिव वीडियो